गाइज e shram card धारकों को एक हज़ार रुपये मिलना शुरू हो गया है। अगर अभी तक आपको एक हज़ार रुपये का जो भत्ता मिलता है e shram card धारकों को, अगर आपके पास e shram card है, अगर आपको अभी तक एक हज़ार रुपये का भत्ता नहीं मिला है तो आज की इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ आपको मैं दिखाने वाला हूँ कैसे अपना चेक कर सकते हैं कि आखिर आपका एक हज़ार रुपये का भत्ता क्यों नहीं मिल पा रहा है और मिल रहा है तो कौन सा आपके खाते में जा रहा है उसके लिए। लेकिन आपको ये क्या करना पड़ेगा, जैसे पहले आपका e shram card बना होगा उसको के वाई सी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। जितने लोगों ने के वाई सी किया हुआ है उनका पैसा एक हज़ार रुपये आ चुका है। जैसे कि आप मेरा लाइव प्रूफ आप देख सकते हैं कि मेरा एक हज़ार रुपये मेरे अकाउंट में आज के डेट में आ चुका है। तो कैसे अपना एक हज़ार रुपये के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपने के वाई सी नहीं किया तो कैसे के वाई सी करना है, ए टू जेड जानकारी ई श्रम के बारे में देने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए बिल्कुल लास्ट तक देखें। वीडियो चल रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। अगर आपका पहले से e shram card बना हुआ है तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड यहाँ पे लॉगिन लिखा हुआ है, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। और अगर आपका नहीं बना हुआ है तो यहाँ पे रजिस्टर्ड कर सकते हैं, e shram card को कर सकते हैं। तो मेरा पहले से e shram card बना हुआ है तो हम यहाँ पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड लॉगिन के ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे उसके बाद से कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं e shram card का पोर्टल खुल चुका है। इसके ऊपर लॉगिन करने के लिए आपको नौ बजे से लेकर के शाम को छः बजे तक आप डेली कर सकते हैं। थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद से आपने e shram card जब आपने बनवाया हुआ था उस समय कौन सा आपने मोबाइल नंबर दिया हुआ था वो मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद से ये कैप्चा जो है कैप्चा को यहाँ पे फिलअप कर देना है। उसके बाद से सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। ओटीपी डाल करके जैसे ही लॉगिन करेंगे उसके बाद से आपको यहाँ पे आधार नंबर डालना पड़ेगा। जो आपने लॉगिन जब किया हुआ था अपना, जब आपने e shram card का आईडी बनवाया हुआ था, e shram card जब आपने बनवाया हुआ था जो आधार नंबर से बनवाया हुआ था वो आपको यहाँ पे आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद से आपको यहाँ पे चाहे तो आप फिंगर से इसको बायोमेट्रिक कर सकते हैं या I R S O से या ओ टी पी से कर सकते हैं। तो अभी मेरे पास फिंगर डिवाइस नहीं है तो अभी हम ओ टी के ऊपर हम क्लिक करके एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद से आपको फिर से यहाँ पे कैप्चा फिलअप करना है। उसके बाद से कैप्चर एंड बायोमेट्रिक लिखा हुआ है उसके ऊपर हमें ओके कर देना है। जैसे ही सबमिट के ऊपर हम क्लिक करेंगे उसके बाद से आपको जो आपने मोबाइल नंबर दिया हुआ था उस मोबाइल नंबर पे एक यहाँ पे ओ टी पी आएगा। जो यहाँ पे देख सकते हैं ये लास्ट वाला जो मोबाइल नंबर है इसी नंबर पे एक यहाँ पे ओ टी पी जाएगा। यहाँ पे ओ टी पी डालना है। ओ टी पी डालने के बाद से आपको यहाँ पे वैलिड के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही हम वैलिड के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद से आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मेरा जो नेम है वो यहाँ पे नेम आ चुका है, किस नेम से है। आधार फोटो इसके ऊपर अपलोड करना पड़ेगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर नेम भी अपलोड नहीं है, नेम जो है वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। मेरा डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आ गया और लिंक भी आ गया। और उसके बाद से यहाँ पे फोटो नहीं है, फोटो को भी अपडेट करना पड़ेगा, तभी आप एक हज़ार रुपये ले सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे जो ये बॉक्स वाला ठीक है इसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद से आपको यहाँ पे अपडेट ई के वाई सी इन्फॉर्मेशन के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। ऐसे ही हम ओके करेंगे उसके बाद से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा are you sure you want to con अपडेट कॉन्सेंट रिकवर लिखा हुआ है यहाँ पे, इसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है। यस के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे यस लिखा हुआ है तो हमें यस के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे मेरा आप देख सकते हैं मेरा ये फोटो जो आ चुका है और उसके बाद से मेरा यूएन आईडी जो है यहाँ पे अपडेट हो चुका है। उसके बाद से आपको यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे लिखा हुआ है होम लिखा है, अपडेट प्रोफाइल लिखा है और डाउनलोड यूएन कार्ड लिखा है। अगर आपके पास पहले से e shram card नहीं है तो आप यहाँ पर डाउनलोड होके करके डाउनलोड कर सकते हैं। अभी मैं आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। जैसे हम डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद से कुछ मेरा आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो यूएन कार्ड जो है यहाँ पे कुछ इस प्रकार से देखने को आपको मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा और डाउनलोड कर सकते हैं आप। सबसे पहले अगर आपका एक हज़ार रुपये नहीं आया हुआ तो आपको यहाँ पे अपडेट प्रोफाइल लिखा हुआ है, अपडेट प्रोफाइल के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे उसके बाद से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा पर्सनल इंफॉर्मेशन, एड्रेस और उसके बाद से एजुकेशन, इनकम, ऑक्यूपेशन, स्किल जो है वहाँ पे आ जाएगा। जो जो आपने पहले दिया हुआ था वैसे यहाँ पे आपको मेन डिपेंडेंट है जो यहाँ पे बैंक अकाउंट दिया हुआ है, बैंक अकाउंट यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद से प्राइवेसी प्रोफाइल हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे एक हज़ार रुपये अगर आप आपका भत्ता नहीं आया हुआ तो यहाँ पे आप बैंक अकाउंट डिटेल के ऊपर हमें क्लिक करना है। जैसे हम बैंक अकाउंट पे क्लिक करेंगे उसके बाद से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा do you want to update organisation working data यहाँ पे लिखा हुआ है।